भारत में गाए की एक ऐसी नसल तयार की गई है जो विश्व की सबसे छोटी गायों की श्रेनी में आती है यहाँ गाए दिखने में जितनी सुन्दर है उतना ही इसका दूद बच्चों की सेहत के लिए लाबदायक है इसका मूत्र फसल के लिए बेहद ही सुरक्षित है इस गाए की कीमत की अगर बात करें इस गाए की कीमत आप सुनेंगे तो आप दांतों तले उंगली दबा जाएंगे इस गाए की कीमत अन्य गायों से दोगुनी होती है विश्व की सबसे छोटी गाए माने जाने वाली पुम्गनूर गाए को वरिंदावन के वातसल्य ग्राम में लाया गया है यहां लगभग सत्रा गाए इस गौशाला में रखी गई है यहां गाए दिखने में जितनी सुन्दर है उतना ही यह इनका दूद और मूत्र कारगर साबित होता है पुम्गनूर गाए की अगर लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई ज्यादा नहीं होती इसकी उन्चाई तकरीबन डेड़ से तीन फीट के आसपास होती है यह गाए देखने में बहुत खुबसूरत होती है एक अलगी ब्रीड से इन गाएं की नसल को तयार किया गया है वाचसल्य ग्राम की गौशाला में आंध्र प्रदेश के एक गाव से लाई गई इन गाएं के बारे में जानकारी की गई तो वाचसल्य ग्राम के मीडिया प्रभारी उमाशंकर ने बताया कि यह गाएं बेहत ही सुन्दर दिखने के साथ-साथ इनका दूद और गोमूत्र लोगों के लिए बहुत ही लाबदायक है बहुत ही अच्छा है लोकल 18 से बातचीत के दौरान उमाशंकर रही ने बताया कि गौशाला में 17 गाएं की संख्या है उनके बच्चे है अन्य नसलकी गाएं की अपेक्षा यह गाएं कम चारा खाती है इनका दूद बेहत ही लाबकारी है उन्होंने बताया कि दूसरी नसलकी गाएं में लगभग 5 प्रतिशत फैट होता है जबकि पुंगनूर गाए की दूद में 8% फैट होता है उमाशंकर रही ने लोकल 18 को यह भी जानकारी दी की गोमूत्र आंद्रप्रदेश के लोग खरीदते है अपनी फसल में गोमूत्र को छिड़काव करते हैं क्योंकि इस पुंगनूर गाए का जो गोमूत्र है कीट नाशक का काम करता है इसलिए वहाँ फसल अच्छी होती है गाए को पूझनिय मानने के साथ साथ वहाँ का प्रत्य घर इन गाएं को अपने घर में पलता है उनकी सेवा करता है इनका दूद बच्चों के मस्तिशक और शारिरिक विकास के लिए बेहत ही खास होता है इस गाए की कीमत करीब 80,000 से शुरू होती है पूरे दिन में 5 किलो भूसा खाती है और दूद भी अच्छा देती है